आपको मलीन कैसी किया जाए इनको राक्षस बना दो मास खाना सिखा दो यह लड़ने लाइक नहीं रहेंगे और फिर आकर्मन करेंगे यह हमारी उलादे बन करके हमारे साथ में खड़ी रही यही आप इतियास उठा के देखोगे यदि हिंदुस्तान टूटा है हिंदु संस् संस्कृति टूटी है अबलाओं पर कोई हुआ है जजिया कर लगा है अकबर जोदा हुआ हो चाहिए कोई भी और जिस दिन राजपूत ने अपना धरम छोड़ा उस दिन हिंदु संस्कृति तूटी और राष्ट धरम नीचे गया है और जिस राजपूत ने अपनी संस्कृति को बचाने का प्रण रखा था वो सचा राजपूत्रा उस दिन हिंदु संस्कृति बची है आज भी ऐसे सचे राजपूतां की चलूत है आज भी हिंदु संस्कृति देखती है ब्रामन देखते हैं संत देखते हैं सभी देखते हैं गाम की छोटी सी बात हो कोई राजपूत खड़ा हो तो 36 कौम राजपूत के साथ खड़ने में विश्वास रखती थी पर आज नहीं रखती है आज तो कहते है यह बना है बना मतलब अकल बना अकल है यह नहीं बना हो रहे गोड़ी क्यों नहीं है बुद्धी लुबपतियम यदमत अदकारी उच्चते जिसको बुद्धी बार निकालनी है वो दारू को अंदर डाल दो बस दिमाग निकल जाएगा अपने आप यह दो काम आप बखुबी बड़ी सान और सोकत से करते हो एक मास खाना और एक दारू पीना तब आप पुल्ड राजपुत माने जाते हो जब तक आप मास नहीं खाते हो और जब तक दारू नहीं पीते हो तब तो कहते हैं कि बामण भी जाओ के बामण ने घरे पैदा हुआ होगी ये बामन की बात नहीं है असलिक्षत्रिय वही होता है जिसका बुद्धी पवित्र हो जिसका खानपान पवित्र हो वो असलिक्षत्रिय जिसके हाथ किसी की अत्या के लिए नूर्फते हो वो असलिक्षत्रिय आप कलपना कीजिए अब कहां से लाएं असलिक्षत्रिय कैसे ब में विश्वास नहीं रखता हूं कि मैं राजबूत के घर पैदा हुआ यह मेरा प्रारब्द था परंतु मैं एक सन्यासी की रूप में हूँ इसलिए पूर्ण हिंदू संस्कृति की बात करूंगा सभी समाज मेरे समाज आप मेरे हो मैं आपका हूँ ना किसी एरिये से बंद की बात करते हो बुरा मत माना इस बात को एक अधनिये राम सिंग जी और समानित मन से भी निवेदन सुनतो रहे हैं फिर भी उनके नाम से समोधन करके कहना चाहता हूं मास तीन प्रकार से मिलता है मार्केट में मास तीन प्रकार से मिलता है एक जटके का मास एक हलाल किया हु पसुप मास, तीनों ही मास की स्रेणी में आते हैं, आते कर नहीं आते हैं, अपने आप मरता है, अथवा जटके से मारते हो, अथवा हलाल करके मारते हो, जब तक उसके अंदर प्राण है तब तक तो वो है, प्राण के बाद वो मिटी तीनों एक जैसी होती है, होतीग नहीं हो कि डूंडी वो भी डूंडी कहला ही जाएगी परंतु आपने भर्म में रख करके आपको कि वह तो जटकेर हो है डूंडी कुण लागए गरे डूंडी तो बंगी उठाए वो भी डूंडी और बहुत मुझे सरम के साथ कहना पड़ता है कि हमारी राजबूतों के जिस विद् लिए आपको सुनाना चाहूंगा बोले मार्केट में मास बहुत सस्ता मिलता है और एक महंगा मिलता है सस्ता कौन सा मिलता है महंगा कौन सा मिलता है कि जटके का मास महंगा मिलता है और हलाल किया हुआ मास 50 रुपे सस्ता मिलता है और उस होस्टल में सपता में दो दिन बच बच्चों को मास खिलाया जाता है तो क्यों ना अपन हलाल किया हुआ मास लाकर इन बच्चों को खिला दें जिसे पचास रुपे सस्ता आगा ये है आज के राजपूत कि ये है आज के राजपूत कैसे कैसे आपको राक्षस बना करके प्रस्तुत कर दिया क्या आपका रूप था क्या आपकी शान थी क्या आपके अंदर स्वाभी मान था घास की रोटी खाने के लिए तैयार थे पर तु सोनों के थालों में खाने के लिए आपके बच्चे तैयार नहीं थे वही राजबूत आज शात्रा वासवा में पढ़ने वाले बच्चे हलाल किया हुआ मास खाने के लिए तरफ रही हैं होटलों में बड़ी बड़ी शेमी नारा में जाकर के आप जो मास भक्षन करते हो पता है वो किसका मास है कैसा मास है गाय का मास है हलाल किया हुआ मास है कभी आपने विचार किया है आपका धर्म किस प्रकार से नश्ठ हो गया है जिस जीवन के अंदर से धर्म निकल जाता सब निकल जाता है दुनिया को देखो समाजों को देखो जिस समाज ने धर्म को आगे रखा वो सदा आगे बढ़ा है और जिस समाज ने धर्म को पीछे रखा वो खड़े में गया है इसलिए कहा गया धर्म और रक्षती रक्षित है जो धर्म की रक्षा करता है धर्म उसकी रक्षा करता है हम लोग धर्म को निकाल करके स्वार्थ को पहले रखते हैं इसलिए हमा माजबू तेरा ठोड़ी खाना खाएंगे वहीं हमारी मती मारी गई वहीं हम नीचे आ गए हैं आप इस धरातल पर जाकर के सोचो आध दुनिया के अंदर आप ही नहीं हो मास खाने वाले नव अर्ब की जन्सक्या इस दुनिया की उसमें से 80% लोग मास खाते हैं और ये लोग आप तरक दोगे माराज आप मास के लिए हमें कहते हो दुनिया के 80% लोग मास खाते हैं फिर भी मस्त रहते रागे बढ़ते हैं उनको मैं उत्तर देना चाहता हूँ दूसरा जो लोग कहते हैं कि जीवो जीवश्य भक्षणम जीव जीव का भक्षण करते कोई पाप नहीं लगता हूँ उनको मैं एक उत्तर देना चाहता हूँ मित्रा पहला तो उत्तर उदार्ण ये है कि मास मनुश्य का बोजन है ही नहीं कैसे नहीं है मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ जितने भी प्राणी भगवान ने मास खाने के लिए बनाए है जो भी नास्तिक रूप में तारकिक लोग जो तरक पर आधार पर आप बैठे सुनना चाहते हो जितने भी प्राणी भगवान ने मास खाने के लिए बनाए है वो सब के सब प्राणी जन्लम के समय आँखें बं कशली गीदड्ड शियार जितने वी मासारी प्राणी है वो सब के सब आँखें बंद पैदा होते हैं प्रकरति ने भगवाण आपको मास खाने के लिए नहीं बनाया दूसरा अउदान जितने भी मासाहरी प्राणी है वो सब के सब तीखे दांक लेके पैदा होते हैं तीखे दांत होते हैं उनके और जितने शाकारी प्राणी हैं उनके किसी के तीखे दांत नहीं होते हैं जितने मासारी प्राणी उन सब के नाखून भी तीखे होते हैं, कुता, शेर, चीता, बिली, सब के तीखे नाखून होंगे, और जितने भी शाकारी हैं, आपके मेरे देख लो चप्टे हैं, गोडे के चप्टे, उंट के चप्टे, बकरी के चप्टे, बेड के चप्टे, जि इतने शाकारी पानी है सब होठों से पानी पीते हैं जितने मासारी प्राणी है उनकी सब की जठ्रागनी अलग है वो सीधा मास अंदर पचा सकते हैं और आप और हम आप लोग जो लोग मास खाते हैं वे लोग सीधा मास खा नहीं सकते मर जाओगे आपको कोईन को संसाधन ले देना चाहता हूं आपके साथ छलावा किया गया आपकी संस्कृति को तोड़ने गलिए आपके धर्म को नष्ड करने के लिए आपके साथ आपके देवी देवताओं को नहीं छोड़ा, अब आपको यदि इस रस्ते पर लाना था, तो जोग माया को बकरा चड़ाओ, भैरु जी ने बकरो चड़ाओ, बोमिय जी ने बकरो चड़ाओ, उन्ही आड में थाने मौस खोड़ाने रुत्तरी को डूंडियो, अब मेरी भी कुड़ देवी है, मेरी देवी कुड़ देवी नागणेची आए, इंगला जमाता है, और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ, मैं सरूप नारियल, जिनने अब लीलो नारियल कहा हूँ, सरूप नारियल ले जान माताजीरे चरणम और आख, और मैं वोई आशिरवाद प्र को किस प्रकार से गुसेड करके, आपके जीवन को नश्ट कैसे किया जाए, विदेशियों की चाल थी, और उसमें आप और हम सब बरबाद हो गए, कलपना कीजिए, माता जी की मंदिर की प्रतिश्टा,